विद्यार्थियो आज दा सड़ा प्रैक्टिकल दो HTML दा दूसरा डगुमेंट जो आसी त्यार कर रहे हैं उस विच्छा से ही तिन अंदमे टैग्स बारे सिखांगे बी टैग आई टैग दे यू टैग वरे विद्यार्थितों आनमेत में दसना चानना कि बी टैग जड़ा है उस दी पर तो आसी फोंड नो बोल्ड करन लिए कि जिमे की हो थोड़ा जया गुड़ा नजराए आई टैग दी वर्तों आसी करते हैं कि टैग्स नो जेकर तिर्शा करना होए इटैलिक करना होए तो यू टैग दी वर्तों आसी करते हैं कि पिसे लाइन नो अंडरलाइन करना होए कि जदो आसे इस वेब पेज दी आउटपुट देखांगे ते बी टैग वाला टेक्स जेड़ा जो बोल्ड नहीं रहाएगा आई टैग वाला तिर्शा नहीं रहाएगा तो यू टैग वाला जो लाइन्स है एह अंडर लाइन नहीं रहाएगा सो इत्ते हैं इन्हों रन करके देखते हैं से अडिया उटपट किया अंदी है रन करन तो बाद आसे देखा है यह लाइन्स जेड़ी है नहीं जो मैं तुसी देख रहे हो आई एम स्टूड़न्ट ओफ क्लास टैंथ ए मोटी नजर आ रही है बोल्ड नजर आ रही है माई प्रोग्राम देख कोड देख आड करांगे कि जिमें हार लाइन्स जड़ी है अलग लाइन्स जेविछ नजरान सानु आउट खूड अलग लाइन्स जेविछ नजरान जिमें I am student of class 10th बली अलग लाइन होये माई स्कूल नेम बली अलग होये जेकर इसे किसे भी पेज नू इस तरह सानु करने दी लोड होए ते आसी कर सकते हैं इक नमे टैग दी वर्तों करके इस विच यूज करांगे आसी बीया टैग जिमें की पहली लाइन दे विच आसी बीया टैग यूज करांगे सम वो टैग्स दे सामने इत्थे आसी इस दी वर्तों करते हैं इत्थे आसी लिखांगे बी आर टैग बी आर देखना बी आर एक एंप्टी टैग है इसनों आसी सिर्फ ओपन ही करते हैं सानु क्लोज करन दी लोड नहीं होंदी ओपनिंग टैग ही होंदे हैं इत्थे भी असी हर लाइन दे लास्ट दे बीच बी आर टैग दे वर्तों करांगे इत्थे भी असी बी आर टैग स्वरी ए स्लेश नहीं लिगा नहीं सिर्थ उसी से बी आर टैग ही लिखना है इत्थे भी बी आर टैग लग गया ये तेरिया से बी आर टैग दिवर्तों करने है बी आर हार लाइन दे सामने बी आर टैग दिवर्तों करांगे तहां जो हार लाइन अलग लाइन दे विचे लिखी जाए बी आर आप दियार थे बी आर पहली लाइन दे सामने बी आर लिख गया है दूसरी भी BR, तीसरी भी BR थे break, हर एक line वासी break कर देता है यह नो तुसे run करके देखो तुसे run करके देखांगे कि की output आँदी है, आँदेखो अब द्यारतियो यह साथी output बदल चुकी है हर एक line break होके next line दे विच जा चुकी है सब द्यारतियो इस practical नो नोट करके तुसी लेख सकते हो सब द्यारतियो next lecture दे देखांगे तुसे नोट करके thank you, thank you very much